हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। Kamla's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। आज मैं बनाने जा रही हूँ जो सरसों के पत्ते होते हैं उनकी सब्ज़ी। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने बिल्कुल गांव में देसी तरीके से बना रही हूँ और गांव से ही लिए हुए हैं, मार्केट के नहीं है ये सरसों के पत्ते। तो यहाँ पे ये देखिए, जो गांव में जो खेत से लेते हैं ना सरसों के पत्ते, वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। और इसमें क्या होता है, हमने जो कच्चे डंठल होते हैं वो भी साथ में लिया है। इससे फ्रेंड्स हमारी जो सब्जी है, जो सरसों का साग है, वो बहुत मज़ेदार बनता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। मार्केट की सरसों के बजाय बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे सरसों के पत्ते लिए हैं डंठल के साथ। और यहाँ पे कुछ मसाले जो हम आपको जब हम डालेंगे तब इसके अकॉर्डिंग मैं बता दूँगी कि हमें कितनी क्वांटिटी में मसाले यहाँ पे ऐड करने हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो सरसों के पत्ते हैं उनको हम अच्छे से धो के और इनको हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, मैं वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करूँगी, यहाँ पे मैं पूरी वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो ये देखिए, मैं दिखा देती हूँ कि यहाँ पे जो डंठल है वो भी हम इस तरीके से चाकू से कट कर लेंगे। डंठल हमें साथ में लेने और ये कच्चे डंठल होते हैं, ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, बहुत ज़्यादा पौष्टिक होते हैं, इसमें बहुत सी विटामिन्स और कैलोरीज पाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ज़रूर बनाना। अगर आप गाँवों से बिलोंग करते हैं तो आप इस डंठल के साथ हरा साग ज़रूर बनाना। और इसका सीज़न होता है जो फ़िलहाल बहुत ही बढ़िया चल रहा है, तो आप इसको फ़िलहाल इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बनाने में बहुत ज़्यादा आसान सी रेसिपी बताती हूँ। अगर आपको झंझट लगता है सरसों का साग बनाना, तो इस रेसिपी को देखने के बाद में आपको बिल्कुल भी झंझट नहीं लगेगा और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है ये रेसिपी। तो आप मेरी वीडियो में लगातार बने रहें। तो इस तरीके से ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पहले हमें क्या करना है, इसके अंदर मिट्टी वगैरह काफ़ी होती है तो उसको अच्छे से धो के और बाद में कट करना है। और इस तरीके से आप चाहो तो मोटे मोटे भी कट कर से कर सकते हो, क्योंकि हम क्या करेंगे, इसको उबालेंगे। उबालने से क्या होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मोटा काटते हो छोटा काटते हो। लेकिन ये देखिए, यहाँ पे हमने सभी पूरा जो सरसों का साग लिया था वो पूरा का पूरा हम यहाँ पे कट कर लेंगे। इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे पूरे सरसों के साग को अच्छे से कट कर लिया है और अब हम इसको उबालेंगे।
तो इसे क्या करना है, आप चाहो तो कुकर के अंदर भी उबाल सकते हो या फिर आ, कोई खुले बर्तन के अंदर भी उबाल सकते हो, बहुत जल्दी उबल जाता है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसको उबालने के बाद में और इसको निचोड़ लिया है अच्छे से, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, यहाँ पे निचोड़ लिया अच्छे से इसको। और इधर हम लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई के अंदर डालेंगे सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तेल हमारा वो बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा और जीरे को चटकने देते हैं, थोड़ा सा हल्का ब्राउन होने देते हैं जीरे को। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रख लेंगे, हाई नहीं रखेंगे, मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम जीरे को चटकने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे जो जीरे का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। इसका मतलब है हमारा जो ऑयल है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है पक्के यहाँ पे। और अब हम इसके अंदर डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्ची। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे यहाँ पे और ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हरी मिर्ची है वो चटकती बहुत ज़्यादा है। और इसी के साथ हम यहाँ पे दो टमाटर भी डाल देंगे और इनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटर से क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें जो खटाई होती है वो बहुत टेस्टी लगती है। खटाई की वजह से ये सब्ज़ी है वो बहुत टेस्टी लगती है। अगर आप यहाँ पे टमाटर नहीं डालना चाहते या फिर बाई चांस टमाटर ना भी हो तो टेंशन मत लीजिए, आप इसके अंदर थोड़ा सा दही या फिर छाछ तो मिल ही जाएगी, वो डाल दीजिएगा तड़के के अंदर, उससे भी खटाई बहुत अच्छी हो जाती है। तो ये देखिए हमने खटाई के लिए इसके अंदर टमाटर डाल दिया। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, इसको भी कर देंगे अच्छे से मिक्स ताकि कलर है वो पूरा अच्छा सा आ जाए हल्दी का पूरे के पूरे मसालों के अंदर। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे बाकी की और सभी मसाले जो हमें डालने हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नमक भी डाल देती हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना हमें चाहिए उतना, कि कई लोग कम खाते हैं कई ज़्यादा खाते हैं, तो उसके हिसाब से हमने इसके अंदर नमक डाल दिया है और नमक को भी कर दिया है अच्छे से मिक्स। अब हम डालेंगे इसके अंदर एक छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक चम्मच के करीब ही हम यहाँ पे डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर। यहाँ पे मतलब स्टेप बाय स्टेप मसाले डालते रहेंगे और साथ में मिक्स भी करते रहेंगे ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए एक चम्मच धनिया पाउडर डालने के बाद में इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे लहसुन का पेस्ट। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने लगभग पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ जिनका पेस्ट बना लिया था और वो डाल देंगे। लहसुन के पेस्ट से फ्रेंड्स लहसुन के पेस्ट से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है, कोई भी सब्ज़ी हो चाहे और अक्सर हरा साग होता है, उसके अंदर आपको लहसुन का पेस्ट और खटाई ज़रूर डालनी चाहिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। चाहे आप मूली की सब्ज़ी बनाओ, वो भी हरे साग के अंदर आती है और सरसों का साग बनाओ तो वो भी हरे साग के अंदर आता है। इस चीज़ों के अंदर फ्रेंड्स आप खटाई ज़रूर डालिएगा, टमाटर नहीं तो आप इसके अंदर दही या छाछ भी ज़रूर डाल दीजिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखने देंगे। पानी हमने यहाँ पे इसीलिए डाला कि मसाला वो जल ना जाए और टमाटर है वो भी अच्छे से गल जाए कि अलग अलग ना दिखे टमाटर। तो ये देखिए अब हम इसके अंदर डाल देंगे सरसों जो हमने निचोड़ के रखी है। तो फ्रेंड्स हमें इसको अच्छे से निचोड़ लेना है, इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, क्योंकि ये सब्ज़ी है वो सूखी ही बनती है, इसमें तरी नहीं होती है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया है और हमारा जो सरसों का साग है वो बहुत ही यम्मी सा बन के रेडी होने वाला है, बहुत टेस्टी बनता है। इसे आप बाजरे की रोटी के साथ या फिर मक्की की रोटी के साथ ज़रूर खाइएगा, बहुत अलग ही फ्लेवर आता है, मतलब बहुत टेस्टी लगता है। तो सर्दी के मौसम में ये स्पेशल कुछ कुछ स्पेशल चीज़ें होती है जो सर्दी के मौसम में ही मिलती हैं, तो इनको हमें ज़रूर इंजॉय करना चाहिए। तो ये देखिए हमें इस अच्छे तरीके से सरसों के साग को मिक्स कर देना है ताकि जो मसाला है वो पूरे के पूरे सरसों के साग के अंदर अच्छे से मिक्स हो चुके और इसका जो मसालों का फ्लेवर है वो पूरे साग के अंदर हमें मिल जाए, अच्छे से आ जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हमें पूरे सरसों के साग को और मैश भी करते रहना है साथ साथ में और मिक्स भी करते रहना है। और अगर फ्रेंड्स आपको ये थोड़ा मोटा मोटा नहीं पसंद है तो आप एक काम कीजिए, जो ग्राइंडर जार होता है हमारा उसके अंदर आप निचोड़ी हुई सरसों को डालिए, उसको थोड़ा सा ग्राइंड कीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा। उससे क्या होता है बिल्कुल पतला हो जाता है। बट मैं यहाँ पे ऐसे ही बनाऊँगी, बहुत अच्छा लगता है। चलिए अलग बर्तन में निकाल देते हैं। हमारा सरसों का साग बन के रेडी हो। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाना, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में एक बार फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।